बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे Fixed point या फिर invariant point of Bilinear Transformation. Bilinear Transformation जो है, इसके हमने जो है invariant point को डिस्कस करना है कि वो क्या होते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। डेफिनेशन है the point which coincide with their transforms under a bilinear transformation are called fixed point of the transformation. ठीक है। अच्छा, डेफिनेशन में वो ये बता रहा है कि हमारे पास अगर कोई z प्लेन पर पॉइंट है, पॉइंट क्या है, टू थ्री, ठीक है, z प्लेन पर, तो जब कह रहे हैं कि हम उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं, ठीक है, यानी कि W प्लेन पे जाते हैं, किस ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू, Bilinear Transformation के, ठीक है, Bilinear Transformation के थ्रू जब हम उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं तो जो हमारे पास ट्रांसफॉर्म आती है तो उस ट्रांसफॉर्म से जो पॉइंट हमें मिलता है तो वो पॉइंट जो है वो सेम ही मैप करता है, मतलब सेम प्लेस पे शिफ्ट होता है, यानी पॉइंट जो है वो सेम ही रहता है। अगर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है ना, तो यहाँ पर ये पॉइंट है टू एंड थ्री, तो जब हम Bilinear Transformation के थ्रू इस, इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे तो वो पॉइंट सेम ही रहेगा। ये इसका मतलब है कि वो पॉइंट जो है वो सेम ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। तो ऐसे जो पॉइंट्स जो हैं, ऐसे पॉइंट्स को हम बोलते हैं fixed point of that transformation, जिस ट्रांसफॉर्मेशन के हम फाइंड कर रहे हैं। तो इसका मतलब जो है कोइंसाइड करना है। कोइंसाइड करने से मुराद ये है कि मतलब जो पॉइंट के ऊपर पॉइंट आ जाना है, या फिर हम अगर देखें तो ये एक लाइन है ओरिजिन से पास कर रही है, तो जब ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू देखा हमने W प्लेन पर, तो ये इसी के ऊपर दोबारा फिर लाइन आ गई, ठीक है, लाइन के ऊपर लाइन है, तो ये इसका मतलब होता है कोइंसाइड कर जाना। तो इनके जो है यहाँ पर तो इन्फिनिट मैनी जो है Fixed point हो सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम सिंगल पॉइंट की बात करें तो ये हमारे पास इस तरह की फॉर्म में होगा। तो इसकी एक एग्जांपल देखते हैं हम। तो देखिए एग्जांपल से पहले आप देखें कि जब हमने जी, z प्लेन पर एक पॉइंट था, ठीक है, जब उसको एक ट्रांसफॉर्मेशन यानी Bilinear Transformation के थ्रू देखा तो वो पॉइंट जो है वो सेम ही आ गया, यानी कि उसी पॉइंट पे ही मैप कर गया। तो इसका क्या मतलब हुआ कि z और w दोनों बराबर हो गए, जी पर तो यही है ना कि हमें जो एक इमेज मिलेगा, ठीक है, पॉइंट का, और जब हम ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू देखेंगे तो हमें एक डिफरेंट इमेज मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जो Fixed point में बात की जाए तो इसमें तो हमें दोनों जो है वो पॉइंट के ऊपर पॉइंट मिल रहा है, यानी इमेज जो है सेम मिल रही है। तो इसका मतलब हुआ कि जो डब्ल्यू प्लेन है वो दरअसल क्या है हमारा, F of X, sorry F of Z, ठीक है, एफ ऑफ जी है। तो एफ ऑफ जी जब वो किसके इक्वल आ गया फिर, जी के, यानी कि जो जी वाला पॉइंट था उसको हम ट्रांस, उसको हमने ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू देखा तो दोबारा जो है किसके इक्वल आ गया, डब्ल्यू के, यानी कि जो ट्रांसफॉर्मेशन की थी जी पॉइंट की Bilinear Transformation के थ्रू वो दोबारा वही पॉइंट आ गया, यानी जो डब्ल्यू प्लेन पर पॉइंट आया वो दोबारा क्या है, जी पॉइंट ही आ गया। तो यहाँ से फिर इसका जो जनरल फॉर्मेट वो यही होगा, W is equal to Z, मतलब उनके उनमें ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म करने से जो है उनमें कोई चेंज नहीं आ रहा, तो फिर डब्ल्यू और जी दोनों सेम होंगे। तो एग्जांपल है W is equal to three iota Z plus one divided by Z plus iota, ठीक है। ये हमारे पास एक Bilinear ट्रांसफॉर्म, Transformation है, यानी कि उस फॉर्मेट में है, तो आप चेक भी कर सकते हैं। थ्री एयोटा को एयोटा से मल्टीप्लाई करें और इसका जो कोफिशिएंट वन है तो वन को वन से करें मल्टीप्लाई। अगर तो ये not equal to zero आया तो फिर ये ट्रांसफॉर्म, Bilinear Transformation में होगा, अगर इक्वल टू ज़ीरो आ गया तो ये जो है नॉर्मल, नॉर्मलाइज्ड या फिर नॉर्मल फॉर्म में होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास जो फॉर्मेट है ये Bilinear Transformation में है। तो जब भी आपने जो Fixed point हम फाइंड करेंगे, हमने जब भी जो Fixed point फाइंड करने हैं तो Fixed point के लिए आपने लेट कर लेना है, let W is equal to Z, ठीक है, यानी डब्ल्यू के, डब्ल्यू को रिप्लेस कर देना है जी के साथ। तो ये हमारे पास z is equal to three iota z plus one over z plus iota आ गया। नेक्स्ट है क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के बाद z को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास ये इक्वेशन बन गई। अब यहाँ पर ये स्क्वायर कंप्लीट हो रहा है, इसको हमने लिख लिया माइनस वन को प्लस ब्रैकेट में एयोटा सॉरी माइनस वन, ठीक है। क्यों लिखा, क्योंकि माइनस वन जो है वो इक्वल टू होता है एयोटा के, ठीक है। तो एयोटा, एयोटा स्क्वायर के, सॉरी एयोटा स्क्वायर के, ठीक है। माइनस वन किसके इक्वल होता है, एयोटा स्क्वायर के, या एयोटा स्क्वायर इक्वल टू होता है माइनस वन के, दोनों एक ही बात है। तो इसकी जगह हमने जो है यहाँ पर माइनस वन की जगह एयोटा भी लिख सकते हैं। तो जब हम एयोटा का स्क्वायर लिखेंगे तो ये हो गया ए का स्क्वायर, ये बी का स्क्वायर, ठीक है, तो यूँ हमारे पास ये फार्मूला कंप्लीट हो गया z माइनस योटा का होल स्क्वायर। तो ये दोनों तरफ स्क्वायर रूट किया तो हमारे पास z minus iota is equal to zero आ गया। तो z is equal to iota, z is equal to iota इस ट्रांसफॉर्मेशन का क्या होगा, Fixed point होगा। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट है, जैसा कि हमने ये तो एक सिंपल Bilinear Transformation थी हमें गिवन, तो उसका हमने एक क्वेश्चन देख लिया। अब हम जनरली तौर पर देखते हैं, जनरली तौर पर कि Bilinear Transformation के पॉइंट, जो Fixed point कितने होंगे, यानी कि वन होगा तो क्या होगा, टू होगा तो क्या होगा, ठीक है, कौन सी ट्रांसफॉर्मेशन बनेगी या कौन सी शेप बनेगी। जैसे हमने लास्ट लेक्चर में जो है डिस्कस किया था कि इन्वर्जन जो मैपिंग थी उसके रिलेटेड एक, एक दो थ्योरम हमने डिस्कस किए थे। वो क्या थे कि जो एक सर्कल या अगर डब्ल्यू प्लेन पर एक लाइन है, ठीक है, वो ओरिजिन से पास कर रही है, तो जब इन्वर्जन मैपिंग से हम देखेंगे तो वो हमारे पास डब्ल्यू प्लेन पे हमें एक सर्कल देगी या फिर एक लाइन ही देगी। तो अगर एक सर्कल ओरिजिन से पास कर रहा है तो वो हमें डब्ल्यू प्लेन पर इन्वर्जन मैपिंग के थ्रू वो एक जो है मैपिंग जो लाइन देगा या सर्कल ही देगा। ये डिफरेंट कंडीशंस हमने डिस्कस की थी। इसी तरह आज हम जनरली तौर पर जो है Bilinear Transformation इसको देखेंगे कि इसके Fixed point क्या होते हैं और जो Fixed point हैं उनमें कौन-कौन सी कंडीशंस हैं, कब जो है वो हमारे पास कौन सी फॉर्म बनेगी। फॉर एग्जांपल कि वो हमें एक लाइन देगी या कोई सर्कल देगी या कोई पैराबोला होगा या कोई एलिप्स होगा, इस तरह की कंडीशंस हम देखते हैं। तो कंसीडर कर लेने जो general form of Bilinear Transformation W is equal to A Z plus B over जो है सी जी प्लस डी, और साथ में कंडीशन क्या है, A D minus B C not equal to zero के, ठीक है, तब जो है ये Bilinear Transformation होगी। तो लेट कर लेना, यानी कि पुट कर देना आपने W is equal to Z, Z में पुट किया तो इसको सिंप्लीफाई किया, सिंप्लीफाई करने के बाद हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है यहाँ से, तो ये C Z square plus D minus A Z minus B equal to zero. अब यहाँ पर मैंने कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी यूज़ किया है क्योंकि जो ए बी सी तो पहले ही यूज़ हुए हैं, तो इसलिए मैंने क्वाड्रेटिक फार्मूला अप्लाई करने के लिए वहाँ पर हमें ए बी सी की वैल्यू की ज़रूरत होती है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर कैपिटल लेटर्स यूज़ किए हैं ए बी एंड सी, ये कैपिटल लेटर्स यूज़ किए हैं।
तो फार्मूला अप्लाई कर दिया मैंने, ये फार्मूला लिखा है, क्वाड्रेटिक फार्मूला है, इसमें वैल्यूज़ पुट की हैं, ठीक है। वैल्यूज़ पुट करने के बाद यहाँ से इसको माइनस जो ये वाला था इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमारे पास बन गया a minus d plus minus square root. अब ये था डी माइनस ए, इसको हम ए माइनस डी भी लिख सकते हैं। जब माइनस कॉमन करेंगे तो माइनस का स्क्वायर दोबारा वो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है, ए माइनस डी होल का स्क्वायर। तो माइनस ये वाला और माइनस ये वाला प्लस हो जाएगा, plus b c divided by c, ठीक है। अब हम इसके जो है, जैसे ये सिंपल हम ये भी कह सकते हैं कि जैसे हम रूट्स के नेचर को डिस्कस करते हैं ना रियल में, कि हमारे पास ये वाला जो फैक्टर है ये ज़ीरो होगा तो हमारे रूट्स कितने होंगे, ये वाला फैक्टर जो है वो लेस देन ज़ीरो आ गया तो हमारे इमेजिनरी रूट्स आ जाएंगे, ये वाला फैक्टर जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो आ गया तो हमारे पास वो परफेक्ट स्क्वायर भी हो सकता है, ठीक है, वो कोई रैशनल या इरेशनल भी हो सकता है। इस तरह की जो कंडीशंस है यही समझ लें कि ये चीज़ हमने डिस्कस करनी है। तो सबसे पहले है, पहली कंडीशंस है इसमें कि यहाँ से देखें क्वाड्रेटिक जब फार्मूला अप्लाई करते हैं तो हमें दो रूट्स मिलते हैं, ठीक है। कितने रूट्स? टू, ठीक है। टू रूट्स कब मिलेंगे? जब फॉर एग्जांपल के हमारे पास z is equal to alpha and beta two roots आ गए हैं। ये टू रूट्स हमें कब मिलेंगे और ये किस फॉर्म, जब रूट्स टू आ जाएंगे, दो वैल्यूज़ आ जाएंगी तो हमारे पास वो कौन सी फॉर्म बनेगी? तो ये है रूट्स तब ही हमें दो मिलेंगे जब एक तो ये वाला factor not equal to zero होना चाहिए, दूसरा सी जो है वो नॉट इक्वल टू ज़ीरो हो। क्यों? क्योंकि अगर ज़ीरो यहाँ पर सी जो है वो ज़ीरो हो गया तो ये तो इन्फिनिट हो जाएगा, यानी कि अनडिफाइन हो जाएगा, ठीक है। मतलब जब यहाँ पर ये जो ज़ीरो हो गया है तो ये हमारे पास इन्फिनिटी आ जाएगी, और यहाँ पर अगर ये ज़ीरो हो गया तो ये ज़ीरो होने से ये फैक्टर बच जाएगा और ये वाला, तो इससे तो प्लस माइनस वाला तो फैक्टर ज़ीरो हो गया ना, मतलब उससे तो हमें दो वैल्यूज़ मिलनी थी, वो तो ज़ीरो हो गया, वो तो ख़त्म हो गया। अब ये वाला और ये वाला फैक्टर बच गया, तो इसका मतलब हुआ कि हमें जस्ट जो है वो एक ही वैल्यू मिलने वाली है, ठीक है। तो इसलिए जब दो वैल्यूज़ तब ही आएंगी जब ये वाला फैक्टर भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो होगा और सी भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर अल्फ़ा बीटा हमें तभी वैल्यू मिलेंगी if c not equal to zero और ये जो स्क्वायर रूट के अंदर फैक्टर लिखा है ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो के होना चाहिए। जब ऐसी फॉर्म बने जिसमें जो है दो वैल्यूज़ हमें मिल रही हैं तो वहाँ से जो शेप बनेगी यानी कि फॉर्म बनेगी वो उसको हम बोलेंगे इलिप्स, ठीक है, यानी कि Bilinear Transformation से अगर हमें दो Fixed point मिल रहे हैं तो वो जो है इलिप्स की फॉर्म जो है अडॉप्ट कर लेगा। इसी तरह अगर जो है c not equal to zero, ठीक है, c क्या है not equal to zero, लेकिन ये फैक्टर ज़ीरो है, ठीक है, मतलब ऐसे ही है ना कि ये वाला फैक्टर ऐसे ही बनेगा, z is equal to a minus d plus minus, जब ये वाला फैक्टर ज़ीरो को हो गया, ठीक है, तो ज़ीरो हो जाएगा डिवाइडेड बाय टू सी, और c ज़ीरो नहीं है तो a minus d divided by two c यही बनेगा। इन दोनों, ये भी कम्प्लेक्स है, ये भी कम्प्लेक्स नंबर है, ये भी कम्प्लेक्स नंबर है, तो इनको डिवाइड करने से हमें जो है सिंप्लीफाई करने से अगेन जो है लेट्स सी कि वो ई डैश है, वो एक कम्प्लेक्स नंबर ही हमें मिला है, ठीक है। ये तो ये तो जब प्लस माइनस वाला फैक्टर ही ज़ीरो हो गया तो बात ही ख़त्म होगी कि हमारे पास कुछ प्लस होगा या माइनस होगा, वो तो बात ही ख़त्म होगी। तो यहाँ से हमें एक ही कम्प्लेक्स नंबर मिलेगा। तो जब एक ही कम्प्लेक्स नंबर मिलेगा तो हमारे पास जो फॉर्म बनेगी उसको हम एक ही Fixed point जब मिलेगा, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन के बाद, तो उसको हम बोलेंगे पैराबोलिक Transformation, ठीक है। उस ट्रांसफॉर् ट्रांसफॉर्मेशन को हम नाम देंगे पैराबोलिक Transformation का। इसी तरह नेक्स्ट जो थर्ड कंडीशन है, अगर जी सी जो है वो ज़ीरो हो जाए, ठीक है, सी ज़ीरो हो जाए और a minus d not equal to zero, तो यहाँ पर जब ये ज़ीरो हो जाएगा तो यहाँ पर इस दोबारा फैक्टर को देखें, ये फार्मूले को, यहाँ पर अगर सी जो है वो ज़ीरो हो गया तो नीचे आपको पता है कि डिवाइड में अगर ज़ीरो हो जाए तो वो सारा जो फैक्टर है वो इन्फिनेट हो जाता है, ठीक है। जब ऐसी फॉर्म बन जाए जिसमें एक पॉइंट जो है वो इन्फिनेट हो तो उस ट्रांसफॉर्मेशन को हम कहते हैं हाइपरबोलिक Transformation, ठीक है। जब पॉइंट जो है एक पॉइंट जो है वो एक Fixed point जो है वो इन्फिनेट आ जाए तो उस ट्रांसफॉर्मेशन को हम नाम देते हैं हाइपरबोलिक Transformation का। नीचे आ, कुछ क्वेश्चन है एक दो, वो आपने खुद ट्राई करने हैं। W is equal to ये एक ये वाला है और दूसरा ये, इसके आपने Fixed point फाइंड करने, ठीक है, ये पॉइंट्स फाइंड करने और फिर देखना है कि ये कौन सी ट्रांसफॉर्मेशन बनती है, ठीक है। एक पॉइंट आए तो कौन सी फॉर्म बनती है, दो आए तो कौन सी, इन्फिनिट आए तो कौन सी पॉइंट ट्रांसफॉर्मेशन बनती है। तो नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम जो है कम्प्लेक्स इंटीग्रेशन स्टार्ट करेंगे, तो इसके रिलेटेड कुछ एग्जांपल को डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।